Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको फ्रंट कट सूट की कटिंग बताऊंगी या आप फ्रंट कट फ्रॉक भी बोल सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैं इस तरीके से आपको कटिंग बताऊंगी, बिल्कुल सिंपल और इजी तरीका, ना ही आपकी फ्रॉक का कोना लटकेगा। तो फ्रेंड्स, आइए हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर मैंने ये दो मीटर फैब्रिक लिया है, मैंने यहाँ पर कॉटन का फैब्रिक लिया है, आप कोई भी फैब्रिक यूज़ कर सकते हो। किनारी जो साइड है, ओपन साइड, ये किनारी साइड है, ये मैंने अपनी तरफ रखी है, आप देख सकते हो। और जो बंद साइड है वो मैंने इधर रखी है। यहाँ पर मैंने बंद साइड ली है और डबल कपड़े को मैंने फोल्ड किया है। और हमें इसकी जो लेंथ रखनी है, टोटल रखनी है चालीस इंच। तो आप देख सकते हो, मैं यहाँ पर आपको नाप कर दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, डेढ़ इंच तो हम नीचे छोड़ेंगे फोल्ड होने के लिए। तो यहाँ पर पहले मैंने लंबाई का निशान लगाया है और हाफ इंच ऊपर हम मार्जिन का लगाएंगे, जो कि हमारा सिलाई में रहेगा शोल्डर। तो यहाँ पर हम देख सकते हो चालीस इंच तैयार लेंथ रहेगी। ये देखिए, हाफ इंच ऊपर छोड़ते हुए, और नीचे का मार्जिन हमने लिया है डेढ़ इंच। तो नीचे से हम फोल्ड करेंगे, उसके लिए हमने डेढ़ इंच लिया है। हमें इसमें चौड़ा फोल्ड नहीं करना है, यहाँ से किनारी निकालनी है। हमें किनारी नाप में बिल्कुल भी नहीं लेनी है, किनारी से अलग ही हमें नाप लगाना है इसका। ये देखिए, मैंने किनारी को अलग कर दिया है, किनारी हमें नाप में नहीं लेनी है। उसके बाद हम यहाँ पर शोल्डर के निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर शोल्डर के चौदह इंच शोल्डर है, तो हमने सात इंच के निशान लगाए शोल्डर के। तो फ्रेंड्स, इसमें हम कॉलर बनाएंगे। जो कॉलर वाला जो आप शोल्डर लगाओगे नाप में, तो उसमें हाफ इंच आपको एक्स्ट्रा ही निशान लगाने हैं। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर सात इंच के शोल्डर लिए हैं और सात इंच के यहाँ पर हम मुड्ढे के निशान लगा रहे हैं। सात इंच का ही हमें इसके मुड्ढे रखने हैं। तो देख सकते हो, सात इंच का हमारा तीरा है, तो सात इंच का हमने ये नीचे निशान लगाया है सीधा। इस तरीके से हमने मुड्ढे के सीधे निशान लगा लिए। अब मुड्ढे को अंदर की तरफ हाफ इंच इस तरीके से हमें अंदर की तरफ डाउन करना है। तो ये देख सकते हैं, मुड्ढे की जो हमारा गोलाई होगी वो अंदर वाले निशान पर होगी। तो यहाँ पर मैंने मुड्ढे के निशान लगा लिए हैं। अब हमने इसका फिटिंग कैसे रखनी है, तो ऊपर साइड से आप देख सकते हो, तीरे से नीचे की तरफ उन्नीस इंच पे हम निशान लगाएंगे। तीरे से नीचे की तरफ ले जाएंगे इंची टेप को और उन्नीस इंच पे हमें यहाँ पर निशान लगाना है। तो ये निशान हमने लगा लिया उन्नीस इंच पर, उसका छः इंच हमें कम पर पेट का निशान लगाना है। या फिर आप यहाँ जो हमारा निशान है मुड्ढे का, यहाँ से नीचे की तरफ बारह इंच पे निशान लगाना और उसका हाफ छः इंच पर पेटी का निशान। अब इन तीनों निशानों को हम कर लेंगे सीधा। तो चेस्ट है इसका बत्तीस, बत्तीस का एक चौथाई करेंगे तो वो आएगा आठ इंच। तो फ्रेंड्स, ये तैयार नाप है। अगर आप बॉडी का नाप ले रहे हो तो उसमें हाफ इंच की लूजिंग रखना। तो पेटी अट्ठाईस इंच है, उसका हमने फोर्थ भाग रखना है सात इंच, चौंतीस इंच हिप है, फोर्थ भाग लेंगे तो साढ़े आठ इंच आएगा। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर तैयार नाप लगाया है जो हमारा रे-, रेडी है नाप। अगर आपको बॉडी का नाप लेना है तो उसमें हाफ इंच आपको इसमें एक्स्ट्रा लेना है। अंदर वाले निशान से हमें यहाँ से मुट्ठी की करनी है गोलाई, तो हम अंदर वाले निशान पर करेंगे मुड्ढे की गोलाई। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस तरीके से मुड्ढे की कटिंग करोगे तो आपके मुड्ढे में बिल्कुल भी यहाँ पर सलवट नहीं आएगी, जैसे कि झोल आ जाता है या सुकड़न आ जाती है, प्लेटें आ जाती है, बिल्कुल भी नहीं आएगी। यहाँ पर हमने डेढ़ इंच का मार्जिन लिया है, हमने इसमें मार्जिन दो इंच का नहीं लिया, सिर्फ डेढ़ इंच का। दामन रखना है हमें अठारह इंच।
तो यहाँ जो हमने मार्जिन का निशान है, वहाँ से हमने नीचे तक इसको इस तरीके से मिलाना है। तो आप देख सकते हो ये मैंने निशान को मिला लिया है। तो फ्रेंड्स, क्लियर चौक नहीं ज़्यादा दिख रही है, इसलिए मैंने सारे नापों को लिख दिया है। और साइड से हमें यहाँ से ढाई इंच ज़रूर ऊपर की तरफ़ निशान लगाना है। तो फ्रेंड्स, कुछ लोगों की जो ना ये फ्रंट कट सूट जो होता है उसके कोने लटकते हैं, तो आपको इस बात का ज़्यादा ध्यान रखना है कि यहाँ से हमने ढाई इंच ऊपर की तरफ़ निशान लगाना है फ्रॉक का, और इस निशान पर हम कर देंगे कटिंग। आप देख सकते हो ये निशान हमें इस तरीके से कटिंग करना है, यहाँ से ढाई इंच कम यहाँ से। अगर आप ये कटिंग नहीं करोगे तो आपका फ्रॉक का जो कोना होगा सूट का वो लटकेगा, और लटका हुआ कोना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। अंदर वाले निशान पर हम मुड्ढे की पे कर देंगे आप कटिंग। फ्रेंड्स, फ्रंट साइड के पर्त की हमारे यहाँ पर कटिंग पूरी हो चुकी है और साइड से जो हमारा कपड़ा बचा है इसमें से हम स्लिप्स निकाल के दिखाएँगे आपको कि स्लिप्स हमने कैसे निकाली हैं। तो फ्रंट साइड का पर्त हो गया हमारा कंप्लीट। अब हम आपको बैक साइड के पर्त की कटिंग बताएँगे। तो यहाँ पर मैंने फ्रंट साइड के पर्त को हटा दिया है और साइड वाले कपड़े से हम स्लिप्स निकालेंगे। अब हम बैक साइड के लिए यहाँ पर डबल फोल्ड कपड़ा रख लेंगे। तो फ्रेंड्स, फ्रंट साइड का जो पर्त लिया था तो किनारी हमने अपनी तरफ रखी थी और इसमें हम किनारी दूसरी तरफ रखेंगे। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर कपड़े को डबल फोल्ड किया है। ये देखिए बंद साइड जो है वो मेरी तरफ है और ओपन साइड दूसरी तरफ है, क्योंकि बैक साइड का पर्त हमें फ्रंट साइड का जो पर्त है वो आगे से हमने ओपन रखा है और बैक साइड का है वो ओपन नहीं होगा, इसलिए हमने बंद साइड अपनी तरफ रखी है। जो फ्रंट साइड के पर्त की कटिंग किया वो इसी को हम इसी के ऊपर रख लेंगे। देखिए सेम कटिंग वही होगी। इसमें क्या करना है आपको मुड्ढे की जो कटिंग है वो थोड़ी एक्स्ट्रा करनी है। यहाँ पर किनारी को हम निकालते हुए कपड़े को रखेंगे क्योंकि किनारी हमारी सिलाई में जाएगी और किनारी से अलग ही हमने नाप लगाया है। यहाँ पर हम मुड्ढे की हाफ़ इंच एक्स्ट्रा कटिंग कर रहे हैं। बैक साइड का जो मुड्ढा होता है हमेशा वो ज़्यादा ही कटता है और फ्रंट साइड का हमारा कम कटता है। अगर आप बैक साइड का मुड्ढा कम काटोगे तो आगे को आप कोई भी काम करते हो, हाथ हम आगे की तरफ करते हैं तो वो पीछे से हमारी सिलाई खिंच जाएगी और हमारा सूट टाइट रहेगा। इसलिए हम बैक साइड के मुड्ढे की कटिंग ज़्यादा करते हैं और फ्रंट साइड की कम। तो आप देख सकते हो सेम इसी तरीके से मैंने बैक साइड के पर्त की कटिंग कर ली है। फ्रंट साइड का पर्त इस तरीके से है। यहाँ पर हम कॉलर लगाएँगे। तो फ्रेंड्स ये जो हमारे साइड का कपड़ा था बचा हुआ, इसमें से हम स्लिप्स निकालेंगे। देखिए इस तरीके से हमने कर लिया है कपड़े को ओपन। इसी तरीके से हम दोनों कपड़ों को रख लेंगे इसके ऊपर। तो यहाँ पर हम कफ वाली बाजू बनाएँगे। ये मैंने डबल फोल्ड कपड़े को रख लिया है। उसके बाद मैं एक बार और फोल्ड करूँगी, दोनों स्लिप्स हम साथ में निकाल रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर पहले हम कपड़े को कर लेंगे बराबर। तो फ्रेंड्स आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा इसकी लेंथ रख सकते हो। यहाँ पर मैंने जो कपड़े को फोल्ड किया है वो बारह इंच किया है। तो मैंने बारह इंच कपड़े को फोल्ड किया है। हमने जो भी रेडी हमारी स्लीव्स होगी वहाँ पे हमें साढ़े तीन इंच एक्स्ट्रा रखना है कपड़ा। यहाँ पर मैंने फोर फोल्ड कर लिया है बारह इंच। तो साढ़े तीन इंच पे मैंने यहाँ पर निशान लगाया है जिसमें कि हमारी चुन्नटें डलेंगी। तो फ्रेंड्स ये साढ़े तीन इंच को छोड़ते हुए अब हम स्लिप्स के निशान लगाएँगे जो कि हमारे नॉर्मल स्लिप्स के होते हैं। तीन इंच नीचे की तरफ हम गोलाई करेंगे, यहाँ निशान लगाया है तीन इंच का, और साढ़े तीन इंच छोड़ते हुए सात इंच के हमारे मुड्ढे थे तो हमने यहाँ पर सात इंच का एक निशान लगाया है।
तो यहाँ पर अब हम कर देंगे गोलाई। तो फ्रेंड्स जैसे कि नॉर्मल स्लिप्स कटती हैं, उसी तरीके से ये स्लिप्स कटेंगी, सिर्फ़ इसमें हमने साढ़े तीन इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लिया है। यहाँ पर हमने साढ़े तीन इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लिया है ताकि इसमें हमारी चुन्नटें आ जाएँ। और नीचे भी हमने कपड़ा एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि हम इसमें कफ लगाएँगे। तो फ्रेंड्स बाजू की हो गई है हमारी कटिंग, अब हम इसके कफ कटिंग करेंगे। तो कफ हम इसमें चौड़े वाले कफ लगाएँगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो तेरह इंच लम मतलब कि लंबाई में हमने जो लिया है, चौड़ाई में कपड़ा तेरह इंच लिया है। ये देखिए लंबाई हमारे इस तरीके से लिया है। तो यहाँ पर लंबाई मैंने चौदह इंच ली है। चौदह इंच इसकी चौड़ाई है, एक इंच मार्जिन में रहेगा, फिर तेरह रहेगा, तेरह का हाफ़ जो होगा वो साढ़े छः इंच होगा।
चौदह इंच तो इसकी लंबाई है। तेरह इंच इसकी चौड़ाई है।
तो तेरह इंच हमने इसकी चौड़ाई ली है और चौदह इंच इस कपड़े की लंबाई, साढ़े छः इंच के हमारे तैयार कफ आ जाएँगे।
इसके नीचे से फोल्ड है। तरीके से।
तो ये हो गई हमारी कफ। तो फ्रेंड्स हमारी कफ वाली बाजू की कटिंग कंप्लीट है, नीचे की तरफ़ चुन्नटे डलेंगे और ऊपर की तरफ़ चुन्नटे डलेंगे इसमें। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नए वीडियो में। तो फ्रंट कट सूट की कटिंग आपको कैसी लगी? अगर आप स्टिचिंग भी चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मिल तो फ्रेंड्स वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। अगले मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।